मैं बड़ा Dil Pe Pathar Rakh Ke मिसाल दे रहा हूं कि मैं दुश्मन मुल्क का india का मिसाल दे रहा हूं, जो उन्होंने Diwali के मौके पे कल petrol पांच रुपए कम किया है।
आज के रेट है। दिल्ली में petrol छह रुपए सात पैसे उन्होंने सस्ता किया।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों आज pak media इकोनॉमी के बारे में बात कर रहा है। pak media कह रहा है कि कैसे ImranKhan ने इकोनॉमी को बर्बाद कर दिया है और इस बार ImranKhan ने रात के तीन बजे petrol के दाम फिर से आठ रुपये बढ़ा दिए हैं। और pak media यहाँ पे कह रहा है कि Dil Pe Pathar रख के मुझे भारत की अब मिसाल देनी पड़ रही है ImranKhan को कि भारत ने कैसे Diwali पर petrol के दाम दस से बारह रुपये कम किए और यहाँ पे ImranKhan petrol के दाम आठ रुपये बढ़ा रहे हैं। और भारत में जैसे Diwali पर डिस्काउंट मिलता है, रमज़ान में Pakistan में डिस्काउंट नहीं मिलता। रमज़ान में Pakistan में चीज़ों के दाम बढ़ जाते हैं और इमरान सरकार इस पर कुछ करती नहीं है। तो pak media यहाँ ImranKhan को ताने दे रहा है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके वीडियो देखते हैं।
अदनान साहब, मैं बड़ा Dil Pe Pathar Rakh Ke मिसाल दे रहा हूं कि मैं दुश्मन मुल्क का india का मिसाल दे रहा हूं, जो उन्होंने Diwali के मौके पे कल petrol पांच रुपए कम किया है। यानी ये जो ढाई सौ रुपए का रेट इमरान नियाजी से बता रहा है, india में एक सौ पांच रुपए लीटर है। अब india के पैसों से देख ले उन्हें, तो क्या Pakistan में बैठ के मैं Pakistan रुपी से india के petrol खरीदूं? वो तो अपने हिसाब, आपने करेंसी का बेड़ा गर्क करके और फिर आप कहते हैं उसके साथ कंपेयर करो, पहली बात। फिर डॉक्टर साहब जो बता रहे कि कोविड का, तो कोविड तो india में भी आया था, पूरे दुनिया में आया था, और कोविड तो आया था दो हज़ार उन्नीस में, तो अट्ठारह में भी यही था, था। और आलमी मंडी में petrol एक सौ सैंतालीस डॉलर फी बैरल था और हम दे रहे थे एक सौ पांच, एक सौ छह रुपए का। आज इनके दौर में एक पचासी डॉलर फी, फी बैरल है और ये दे रहे एक सौ अड़तीस रुपए चालीस पैसे कराची में, मजाफात में तो तीन चार रुपए और महंगा है।
सर टाइम कम है कादिर भाई, मुझे मुझे मुझे
और फिर और फिर दुनिया में और फिर दुनिया में जिंदा लोगों के आज चले जाते हैं।
अली साहब कंक्लूडिंग कंक्लूडिंग रिमार्क्स।
एक दिन वो बंदा रिलीफ पैकेज का ऐलान करता है, उसके असरात अभी नहीं आते तो महंगाई का बम गिरा दिया जाता है।
जी और ये सारे स्पोक्स पर्सन भी भजन गा रहे थे ट्विटर पे और हर जगह पे बैठ के।
तो
अच्छा, ये भी गलत ब्रीफिंग दी गई वजीर आजम को कि जी देखें दो सौ रुपए लीटर और ढाई सौ रुपए लीटर है, आज के रेट है। दिल्ली में petrol छह रुपए सात पैसे उन्होंने सस्ता किया और एक सौ तीन रुपए सतानवे पैसे फी लीटर है petrol. और डीजल ग्यारह रुपए पचहत्तर पैसे सस्ता किया, छियासी रुपए सतासठ पैसे है petrol डीजल। मुंबई में petrol पांच रुपए सतासी पैसे सस्ता किया और आज एक सौ नौ रुपए अठानवे पैसे है। डीजल बारह रुपए अड़तालीस पैसे सस्ता किया, चौरानवे रुपए चौदह पैसे है। कोलकाता में petrol एक सौ दस से कम करके एक सौ चार रुपए सतासठ पैसे किया।
चलो ये तो एक ही मुल्क की बात है ना।
डीजल नहीं नहीं, एक मुख्तलिफ एरियाज के भी इतनी मेहनत, इतनी तकलीफ नहीं करते कि वजीर आजम को सच ही बता दें। और फिर वजीर आजम की तकरीरों से जगहसाई होती है, लोग उनके क्लिप निकाल निकाल के सुनाते हैं, देखें नहीं वजीर आजम क्या बात कर रहे हैं। और ये दिवाली की खुशी में किया गया है।
ठीक है,
हमारे यहाँ रमजान की ईद आती है, ईद उल फितर आती है, ईद कुर्बान आती है, उस रात हमारे यहाँ petrol जो है ना वो चल सो चल।
अच्छा फिर फिर इसमें देखिए हमारे लोगों का भी कसूर है।
बिल्कुल नहीं, पर रे, रेट रेट तो गवर्नमेंट बढ़ाती है ना, मैं पेट्रोलियम मसनूआत की बात कर रहा हूँ, बाकी चीजें भी बहुत महंगी होती हैं, ये भी ठीक है।
हमारा ताजर जो है, नहीं नहीं नहीं, देखिए पेट्रोलियम की, देखिए हमारा ताजर जो है रमजान में कितनी महंगाई कर देता है, हुकूमत का तो रेट और होता है। जो दरमियाना तबका है वो पिस गया है हजूर, और इस मुल्क का सबसे बड़ा तबका दरमियाना तबका है,
तो सफेद पोशों के लिए तो जिंदगी जीना हराम हो गया, न वो किसी के सामने हाथ फैला सकते हैं, न उनकी आमदन आगे आ रही है, न वो अपने लिविंग स्टैंडर्ड को डिक्लाइन गड़बड़ कर सकते हैं।
वो पिस गया है। अब ये जो चीनी महंगी हुई, ये चीनी महंगी हुई या petrol महंगा हुआ, इससे फायदा किसको हुआ? बड़े खानदानों को या फिर इस ट्रेड में लगे हुए लोगों को, ताजरों को।
ऐसे ही जी हाँ,
पिस गया दरमियाना तबका, रिलीफ पैकेज आ गए गरीबों के लिए, एहसास प्रोग्राम आ गया, फलाना आ गया, फलाना आ गया, तो दरमियाने तबके की कौन सोच रहा है?
दरमियाना तबका, जी हाँ।
अली साहब,
और भाई खुदा का खौफ करें, मतलब है कि किस किस्म की ये गुफ्तगू होती है कि आप देख लें कि पाकिस्तान में पर कैपिटा इनकम क्या है। जब अमेरिका की बात करते हैं, यूरोप की बात करते हैं, तो उधर तो भाई बेल आउट पैकेज दिया गया था, लोग घरों में बैठे हुए थे, वहां पर अमीर गरीब को नहीं देखा गया। वहां पर उनकी जो उनकी टैक्स रिटर्न थी उस बेस पर, उनके बिजनेस के बेस के ऊपर उनके अकाउंट्स में पैसे दिए गए और डॉलर्स में पैसे दिए गए। आप लोगों ने डॉलर्स में पैसे भेजे हैं, आपने जो पाकिस्तान की करेंसी की हालत कर दी है, आपने उस मुल्क को डुबोया है जिस मुल्क में आटा और चीनी, चीनी जो थी चालीस पैंतालीस रुपए पर किलो मिलती थी, आज मतलब है कि आप कहती है कि नजीर नहीं मिलती, नजीर वाकई नहीं मिलती।
कितना टाइम रह गया?
जिस बेदर्दी के साथ आपने पाकिस्तान को लूटा है, जिस बेदर्दी के साथ आपने पाकिस्तान को डुबोया है, इसकी नजीर पहले पाकिस्तान की।
120 सेकंड्स हैं। डॉक्टर जरका साहबा, ये बड़ा अच्छा कमेंट जो अली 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 गौहर बलोच साहब दे, दे रहे हैं। गैर मुल्की की प्राइस जो है उनकी उनकी करेंसी को पाकिस्तानी करेंसी में डिवाइड करके कन्वर्ट करके वो रेट्स बताएं, ये तो बिल्कुल मतलब एक अकल से बालातर बात है।
पाकिस्तान में आप बैठे हुए, अगर आप इंडिया में जाके petrol खरीदेंगे तो फिर आपको यही कीमत पड़ेगी।
नहीं, इंडिया से क्यों खरीदूंगा मैं, पाकिस्तान से खरीदूंगा ना।
सो, ये सारी बातें देखिए, ये सब उनकी उनकी डॉलर की कीमतें खरीद और है, हमारी डॉलर की कीमतें खरीद और है।
अच्छा मैम एक कमेंट कर दीजिए, मैं प्राइम मिनिस्टर की बात मान लेता हूं, फिर फिर पाकिस्तान में एक मजदूर की जो फिक्स प्राइस है वो बीस हजार है, सॉरी उजरत जो है वो बीस हजार कमाएगा। हिंदुस्तान में वो हिंदुस्तानी सोलह हजार कमाएगा, जो कि पाकिस्तानी छत्तीस हजार पांच सौ बनते हैं।
तो वो 16,500 ज्यादा कमा रहा है। तो give me the comparison like with with respect, with this respect जो मैं दो, दो फिगर दे रहा हूं आपको।
देखिए बात सुने, अगर आप इस किस्म की बातें करना चाहते हैं तो आप अगली दफा किसी इकोनॉमिस्ट को बुलाएं जो आपके साथ ये चीची बीचे। I am not an economist, मैं एक सियासी वर्कर हूं और मैं एक सियासी वर्कर होने के हवाले से ये बात आपको कहना चाहूंगी कि ये जो इतनी जबरदस्त बांगे दे रहे हैं, इनसे पूछे अगर ये इतने ही अच्छे थे, तीन तीन दफा हुकूमत में रह चुके, तो इनको अवाम ने बाहर क्यों उठा के फेंका?
चले दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pak media ने सही कहा कि दिवाली पर भारत में petrol के दाम कम हो गए हैं, पर पाकिस्तान में petrol के दाम बढ़ गए हैं। और पाकिस्तान में petrol के दाम बढ़ने के कारण भी है क्योंकि ImranKhan ने आईएमएफ से वादा किया है कि वो पाकिस्तान में petrol एक डॉलर पे बेचेगा और पाकिस्तान में अभी एक डॉलर एक सौ सत्तर रुपये के ऊपर है। तो petrol के दाम अब भी पाकिस्तान में कम है, 146 है। तो जब तक petrol के दाम 170 नहीं होते तब तक आईएमएफ से किया हुआ वादा ImranKhan पूरा नहीं कर सकते। तो petrol के दाम अब भी बढ़ेंगे। तो pakistani media जो कह रहा है कि भारत में modi जी ने जो petrol के दाम कम किए है, पाकिस्तान में ImranKhan को वैसा करना चाहिए, तो ImranKhan वैसा नहीं कर सकते। ImranKhan को petrol के दाम अब भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ाने पड़ेंगे, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि ImranKhan के फाइनेंस मिनिस्टर ने आईएमएफ से लिख के वादा किया है कि वो पाकिस्तान में petrol एक डॉलर पे बेचेंगे, तो वो तो पाकिस्तान करना ही पड़ेगा। तो एक डॉलर पे petrol को ले जाना ही पड़ेगा। तो petrol 146 से 170 तक जाएगी। तो पाकिस्तान को अब रोना धोना बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि फ्यूचर में उन्हें और भी ज़्यादा रोना पड़ेगा, क्योंकि ImranKhan ने वादा किया है। और ImranKhan जो मिसाल देता है कि भारत में देखिए पाकिस्तानी रुपए में इतनी ज़्यादा है, तो पाकिस्तानी रुपए में भारत का पर कैपिटा इनकम कितना है, ये भी ImranKhan को बोलना चाहिए पाकिस्तानी लोगों को। तो ImranKhan यहाँ पे दो नंबर ही करता है। वो कहता है कि पाकिस्तानी रुपए में भारतीय चीज़ों की कीमत क्या है, पर ImranKhan कभी ये नहीं बोलता कि पाकिस्तानी रुपए में भारतीय लोगों की इनकम क्या है। तो ऐसे ImranKhan पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाता है। और वैसे भी ImranKhan इसमें भी झूठ बोलता है। पाकिस्तानी रुपए में सिर्फ petrol और कुछ चीज़ों के अलावा पाकिस्तानी रुपए में ही खाने पीने की चीज़ें भारत में पाकिस्तान से सस्ती है। ये ImranKhan कभी अपने लोगों को नहीं बोलता। वो सिर्फ वो चीज़ें बोलता है जिसकी कीमत पाकिस्तान से भारत में पाकिस्तानी रुपए में ज़्यादा है। तो ऐसी दो नंबर तो ImranKhan करता है।
और जो pak media ने कहा कि ImranKhan ने रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है, तो ImranKhan ने उसमें दो नंबर ही की है। रिलीफ पैकेज के नाम पे ImranKhan ने सबको महीने में 900 रुपये देने का वादा किया है, दिया नहीं है। और देने से पहले लोगों से उसने 3000 रुपये ले लिए हैं। मतलब कि यहाँ पे ImranKhan उन्हें 3000 रुपये का नुकसान करवा के उनमें से कुछ को, सबको नहीं, 900 रुपये दे रहा है। ऐसा कौन सा रिलीफ पैकेज होता है? इससे अच्छा होता कि ImranKhan उनसे 3000 रुपये ना लेते, ये तो सबसे बड़ा रिलीफ होता। तो ImranKhan यहाँ पे रिलीफ पैकेज के नाम पे भी पाकिस्तानियों के साथ दो नंबरी कर रहे हैं। और pak media ने यहाँ सही कही, ImranKhan ने जैसी इकोनॉमी की हालत कर दी है, एक ईमानदार बंदा अपनी ज़िंदगी बहुत ही मुश्किलों से गुजारता है। और ImranKhan का प्लान अब ये है कि पाकिस्तान में और भी महंगाई करनी है, क्योंकि आईएमएफ से पैसे लेने की वजह से ImranKhan वो लिख के आया है और ImranKhan उससे पलट नहीं सकता, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि आईएमएफ से उसने पैसे ले लिए हैं। तो ImranKhan ने पाकिस्तान की ज़िंदगी और भी मुश्किल करने का वादा करके वो आए हैं आईएमएफ के पास। और आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँ कि ImranKhan जो बोलता है कि अमेरिका में कि देखिए कैसे प्राइस कितनी है, भारत में देखिए प्राइस कितनी है, तो अगर ImranKhan ऐसी जगहों को EXAMPLE देता है तो उन्हें पाकिस्तानियों को तनख्वाह भी डॉलर या भारतीय रुपए में देनी चाहिए और फिर कहना चाहिए कि भारत में देखिए इतने ज़्यादा प्राइस है, अमेरिका में इतने ज़्यादा प्राइस है, तो कोई मतलब बनता है। ImranKhan पाकिस्तानियों को तनख्वाह पाकिस्तानी रुपए में देता है, पर फिर उन्हें मिसाल अमेरिकी डॉलर या भारतीय रुपए की देता है। तो ऐसी दो नंबरी अगर ImranKhan करेगा तो ImranKhan के लिए फ्यूचर में मुसीबतें बढ़ेगी। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.